चिंदवाड़ा जिले के मोखिड विकासखंट के ग्राम देवगण का अपना एक गौरव साली दियास है गोंड राजाओं ने यहाँ पर राज किया जिसका बैभाव आज देखने को हमें मिलता है यहाँ पर सैकडू की संख्या पर बावली और खुएं है किला है जिसकी इमारत इसकी बुलंदी की दास्ता को बया करती है जल प्रशासन के प्रयास से सैकडू बावलीों को पुनर जीवन मिला है उन्हें संजोया जा रहा है और सवारा भी जा रहा है आज हम गोंड शासक राजाओदारा बनाई गई इन बावली और खुओं का जाजा लेने पहुँच रहे हैं और इनके धियास के पन्नों को भी पलटने हम जा रहे हैं ये देवगड की वो धरोहरे हैं जो कई सालों पहले राजा माहराजाओं ने लोगों की प्यास बुझाने के लिए बनबाई थी लेकिन जैसे जैसे समय गुझरा वैसे वैसे प्यास बुझाने वाली ये बावडियां मिट्टी की पर्तों में कहीं गुमसी हो गई लेकिन अब ये पर्ते हटने लगी हैं और ये बावडियां फिर से लोगों की प्यास बुझा रही हैं आखिर इन बावडियों को कैसे नया जीवन मिला ये जाननी की कोशिश बंसल्यूस की टीम ने भी की और हमारी टीम भी जा पहुँची देवगड चिंदवाडा से 42 किलोमीटर दूर मोह खेड विकास खंड का गाउं देवगड सोलहंवी शताबदी से अपनी बैभव शाली इतिहास और समरद्ध विरासत को लेकर हमेशा चर्चा में रहा है देवगड गाउं के आसपास दो वर किलोमीटर के क्षेत्र में गोण राजाओं ने बावडियों और कुओं का निर्माण किया था अब इन बावडियों के पुनर निर्माण और जीनो धर का काम तो हो ही रहा है साथ ही इनकी सूरत सवार कर इने पुराने जमाने की चमक्ती धरोर के रूप में फिर से स्थापित किया जा रहा है चिंदवाड जिले के देवगड रियासत की जब हमने बावलियों और कुओं का एक तरह से अध्यन किया जाके हमने उनको देखा और महसूस किया तो हमने पाया कि यह बड़ी संब्रद विरासत देवगड की रही है हमारे साथ इस वक्त जला पंचाइसियो गजेंदर सिंग नागेश जी है आई हम उनसे बात करते हैं कि आकिर इन बावलियों के जिर्णोधार का विचार मन में कैसे आया यह प्रिणना कहा से मिली नमस्कार बेसिकली जो आप जिस जगह पर खड़े हैं एक बावडी है जिसको हमने साजनलाल की बावडी कहा है बेसिकली बड़ी रोचक कहानी है अगर आप देवगड में इन जल्स नशनाओं को देखते हैं जिसके बारे में माना जाता है कि यह लगबग लेटर 16 सेंचु और विजयगाड इन गाओं में लगबग अगर हम कहें कि 20 स्कूर किलोमीटर एरिया में लगबग है हसारों की तादात में एक यहां पर कहावत है 800 कुए 900 बावली हजार मंदिर और बड़ा रोचक है यह बात समझना कि सत्पुड़ा के इन घनीवादियों में जहां पर आल हम बात करते हैं कि जो शाहवंस के यहां शाशक हुए हैं जाटवा शाहजी और उनके उत्तरा अधिकारियों ने एक सीरीज में यह इन जलसनरशनाओं को बनाया है और भी विशिष्ट बात यह है कि यह यहां की जो नदियां हैं इनके साथ समानांतर में चलती हैं यह बाव अगरीकों को एक तो रोजगार उपलब्द कराना एक काम था और दूसरी बात है कि अपने हेरिटेज अपनी आइडेंटिटी अपनी पहचान को भी अगर हम रेस्टॉर करते हैं तो हम लोगोंने बनरेगा में परमपरागत जल शोतों के संडक्षन के तहतिन को लिया है और लगबग इसमें चगुदा बावली हमारी बन के तयार हो गई हैं कुल बावन हैं जिन में हमारा और भी काम चल रहा है और अब आप इनको देख भी रहे हैं कि ये कुछ एक ऐसी एक्टिविटी के रूप में तयार हो गए हैं जहां पर किसान इन बावडियों से पानी भी ऑफ लगतार ले पा रही हैं अपनी फार्मिंग भी कर रहे हैं इसका सब सब्सक्राइब करेसा कि और बागवनी कि फसलों पर भी जा रहे हैं जब आहां कि दिवगढ जी के साथ जो शाह वाज्ण कि यहां पर नियू रखे गई पंद्री सोल भी सताब्दी के आसपास का समय ऐसा विशेशग्यों का माना जाता है और निश्यत रूप से काफी बड़ा एरिया इनके समय में प्रभाव में रहा होगा वर्थमान नाकपूर जो हम देखते हैं विदर्व की राजधानी उसके स् शाह ने किया था ऐसा विशेशग्यों की मानेता है तो एक काफी बड़ा रीजन जो आज की तारिक में कुछ बैतूल में और नर्सिम पूर्चिंद्वाड़ा वगरे का हिस्सा रहा है और सिवनी का भी रहा हो सकता है नाकपूर तो काफी सारा एरिया तो वो इस देवगण अंतर यहां चीजें थी मैं यह तो नहीं कह सकता या यह ऐसी कोई स्थापना नहीं है कि यहां पर कोई बड़ा बैभाव रहा होगा बहुत सारे कुछ वैसे बाते रहे हूंगे लेकिन प्रकरती का जो गौराव है प्रकरती का जो यहां पर स्वार है वो जरूर यहां पर ज जाता है कि जैटाशंकर नाम का एक बड़ा हाथी था जाटवा शाह के पास में और हाथी बहुत सारे थे तो दिली के सुल्टान के भी हमेशा निगाह इस हेरिये पर रहती थे परियटन की द्रस्ती से चुकि एक होया हुआ इतियास था जिसको फिर से जलपरशासन ने एक तर जोजा से भरे हुए हैं वो किसी भी विशह में पारंगत हो सकते हैं लेकिन एक बड़ी अनिश्चिता है उनका सांथ कि वह अगर कुछ अर्चित कर रहे हैं कुछ किसी डिस्सिप्लीन में आगे जा रहे हैं तो वह आगर को उसके लिए कहा जाए और हमेशा बात होती है बसे हुए इन गाओं का भविश्य क्या हो सकता है अगर यहां के मेरे बच्चे निकल के बड़े शहरों में नागपूर चेनाई या बाकी दीगर जगों पर चले जाएंगे तो यह इसका भविश्य क्या रहेगा यह हम जब हैरीटेज रेस्टोरेशन का का काम कर रहा है यह इसमें जो तकनीक आप यूज कर रहे हैं इसकी संड्रेक्शन के लिए यह पुराने ही विदियों का आप इस्तमाल कर रहे हैं वरतमान समय में जिस प्रकार से सीमेंट का उप्यों ता वो नहीं कर रहा है यह कुछ अलग हटके हैं देखिए इसमें जो हमारे विशेशक गें कि यह किस मसाले से बने हैं या कि इनकी जुडाई किन चीजों से हुई है और हमने चूना और सुर्खी कोई वपरने का यहां प्रयास किया है तो मन्रेगा में यह काम करना थोड़ा चुनोती पूंड तो था क्योंकि एस्वार में उन आइटम को सामिल करना वरिष्ट से पर उनसे अनुमती लेना लेकिन अभी आपने देखा होगा कि इनको भी हमने जो इनकी चिनाई की गई है इनकी जूडाई की गई है वह लगतार हमने चूना पत्थर और सुर्खी से ही करी है तो सुर्खी बनाने का भी पैटर्न जो है आप जानते हैं जिसमें उड़द जाते हैं चुने के सांसुर्खी मिलाई जाती है और आइडिया यह है कि अल्टिमेटली इसको अगर हम कंजर्व कर रहे हैं तो इसकी जो हिस्ट्री इसकी जो आइडेंटिटी है उसको हम कहीं भी करप्ट ना करें यह हमारा जरूर्द गिजन रहे हैं देवगण पहुचने से पहले रास्ते में बंसल्यूस की टीम को नासिक के प्रसिद्ध चित्रकार नीलेश भारती मिले जो की आदिवासियों के जीवन पर पिछले चार साल से चित्रकारी कर रहे हैं उन्होंने भी से लाके और बावडियों से जुड़े अनुभव हम से साजा किये जिले में पिछले चार सालों से यहां पर आदिवासियों की विरासतों पर यह चित्रकारी कर रहे हैं आईए हम आपको मिलवाते हैं नीलेश भारती से नीलेश जी आपका बंसल्यूद में स्वागत है आप आज देवगड में हैं और क्या बना रहे हैं पिछले चार साल से म कि कोशिश अपने पेंट के दारा कर रहा हूं और बहुत ही खुबसूरत ऐसा यह स्ट्रक्चर है जो कही और मिल देखने को मिलता नहीं है तो यह पेंट करने मुझे बहुत मज़ा आ रहा है मैं कैमरा परसन से कहूंगा कि इनका जो कैनवास है वो दिखाएं और इसके बाद वो जिस चीज का विजुलाइज कैनवास पर उतार रहे हैं और यह बहुत सुन्दर दिख रहा है जो कैनवास पर रंग भर रहे हैं अपने आप में बहुत ही एक तरह से आपने पूरे चित्र वो कैनवास पर उतार दिया और वो द्रहेश्चे दिखा जिसको वो कैद इसमें कर रहे है देवगण की विरासत पे आप लगातार पेंटिंग्स कर रहा है आदिवासी छित्रों पे आप क्या खुबियां यहां पर आपको दिख़्ाई दे रहे हैं जो कि मुझे तो यह दिख़्ाई दे रही कि virtual अधिशलेक। जो खाली देवगड में मिलती है देखने को वो feelings, वो painting के जरे colors के माध्यम से हमें यहाँ catch करना है यहां के आदिवासी का जो drapery है यहां के जो color scheme है यहां के जो पाढ़ है यह बहुत अलग है, उसको एक scheme में paint करना और उसको चितरबद्द करके फाइनल इसका जो आउटपूर मिलता है वो बहुत ही आनंद दायक होता है एक चित्रकार की नजर से परियर्टनों को कितना अच्छा लगेगा ये शेत्र बहुत ही बहुत ही मैं बहुत इंडिया ऑल इंडिया गुमा हो पेंटिंग करने के लिए इस यात्रा की शिर्बाद से ही हमारे साथ जिला पंचायद के CEO गजेंदर सिंह नागेश दिलि से आये conservation architect मुनीश पंडित हमारे साथ रहे इसके साथ ही हमने इन प्राचीन बावडियों को और नस्दीक से देखा साथ ही उन किसानों से भी बात की कि कैसे ये बावडियां उनके लिए वर्दान साबित हो रही है लगातार हम देवगड की बावलियों को नजदीक से जान रहे हैं देखने के बाद हम आप पहुंचे हैं शिवपर टेल की बावली पे और इस समय हमारे साथ शिवपर टेल स्वहें मौजूद है आईए हम उनसे बात करते हैं शिवपर टेल जी बंसन लियूज में आपका स्वागत है आप बताएं कि बावली का जीरनोधर किस प्रकार हुआ और पहले ये किस इस्तिती में थी जी सर ये बावली या जो थी पहले पुराणी थी खिसल चुकी थी और हमारे ये मन्रगा के तहट जो बावली का जिन उद्धार हुआ है इसे हम बावली को हमारे को काफी रात मिल गया है और चौगोना फसल लाब मिलता है हमारे को इस प्रकार आर्थिक गतिविदी में आपको क्या फायदा मिला पीने का पानी साफ मिला खेती के लिए पानी मिला और क्या हुआ इस ये आर्थिक इस्तिती में हमारे को पानी भी शाफ हुआ है इसमें जो मलमा भरा था ये मलमा भी निकाल दिये और इससे पानी भी काफी बढ़ चुका है पहले पानी कम था, इसके बाद में फिर जिसका ये मलमा जो निकालें, मशीन दुआरा, इससे पानी का आवग भी बढ़ गया और इसे हमारे को काफी जैसे गहों की फसल हो रहा है, पहले सरब एक फसल होती थी बारिस का कई साल पहले ये बाबडियां ही, इस्थानियों लोगों के साथ मुसाफिरों की पानी का सबसे बड़ा इस्तरोत थी और आज ये खेती के लिए संजीवनी बन गई है देवगण रियासत के विबिन मॉल्यूमेंट्स घूमने के बाद हम आप पहुंचे हैं तिलक्चंद उईके के खेत पर जहां पर वे इस समय खेती पर लगे हुए हैं आइए हम उनसे बात करते हैं दिलक्चंद जी आपका स्वागत है बंसली उस पर खेती आप कर रहे हैं पहले और में ख्यांतर रहे हैं अभी तो बहुत सुदार हो गया साथ खेती बाड़ी में बहुत लादमी मिल रहा है और उसमें आजमी का किसार पूरे आगे बढ़ते जा रहा है आपके कुए का घहरी करन हुआ पहले पानी नहीं था तो इससे बहुत सुदार हो रहा था खेत में संत्रे के पौधी भी दिख रहा है संत्रे के बगीचे देख रहा है इसके बारे में बदाएं खेती के पेल लगे साब बहुत 30,000-40,000-50,000 फल आता है वह ऐसे वैपरे लोग ले लेते हैं जो की गुण राजा जटवा शाह और वक्त बुलंद शाह की वेवफशाली इतिहास की कहानी को बया करती है हाला कि अब तक 50 से ज्यादा बावडियों और 15 से अधिक कुऊं की खोच कर ली गई है जिनहें सवा राजा चुका है देवगण की प्राचीन विरासतों को नस्दीक से देखने के बाद जब हम रानी तालाव पहुँचे तो हमें यहाँ पर जिलब प्रशासन द्वारा चलाई गई वर्क्शॉप दिखाई दी ग्रामीनों को यहाँ पर प्रस्टिक्षन दिया जा रहा है कि देवगण सामराज्य के आसपास जितनी भी पुराने पुरातात्विक उनको सहेजें कैसे उसको रखना है और किस तरह से उनको लंबे समय तक सुरक्षित रखा जा सकता इस बात की ट्रेनिंग दी जा रही है और इक स्पैशल मिक्चर वो बनाकर इन स्ट्रक्चर को सुरक्षित करते हैं कॉंक्रीट का उप्योग अलग तरह से किया जाता है मुनीश पंडिज जो कि दिली में एक और कि टेक्शर के बेहत अच्छे काम करते हैं हेरिटेज और कि टेक्शर में गंजर्वेशन के काम वि देखें ये काफी अद्भूद है कि पिछले साल लॉकड़ान के दौरान ये काम शुरू हुए और पूनताहा ये एक तरह से लोकल लोगों के दौरा ही किये गए हैं हमारे तरफ से एक तरह का हैंड होल्डिंग है हम इनको टेक्निक्स के बारे में और उसके बारे में थोड तहा लोग अपने बलबूते पर कर रहे हैं और इससे एक बहुत अच्छी बात ये है कि लोकल मेटीरियल्स और जो कांसरमेशन प्रोसेस है वो जानकारी लोगों के घर-घर तक पहुंच रही है और इससे हम एक तरह से एंशूर होते हैं कि आने वाले समय में जब भी मेंट टेनेंस और मैनेजमेंट इसकी शुरुत पड़ेगी तो लोग स्वयम अपने हिसाब से कर सकते हैं देवगड की जो बावलिया है या जो स्ट्रेक्शार है पुरा तात्विक उसको किस नजरिये से आप देख रहे हैं देखे यह एक काफी यूनीक केरेक्टर है यहां का और एक काफी इंट्रेस्टिंग फाइंडिंग है क्योंकि केवल दो स्कूर किलोमीटर के एरिया के अंदर अंदर हमने तकरीबन सतर से सी बाड़ियां और चिन्हित कर ली हैं और इनका एक खास पैटन है एक खास तरह के वाटर को यह कैच करते हैं और उसके बेसिस पे बने हु यूज की गई है कहीं पे स्क्वेर बाड़ी सेंगें पे लॉंगिटूडनल बाड़ी सेंगें और इनकी शमता भी अलग-अलग है हर एक बाड़ी की तो हम यह समझते हैं कि यह देवगड जो इलाका है जो वैली है पूरी एक समय में काफी सम्रिध सेटिल्मेंट रहा होग इसमें जो है आप जिस तरह से एक तरह की रिपेरिंग वर्क हम कह सकते हैं कर रहे हैं तो कुछ स्पैशल मट्रियल आप यूज कर रहे हैं उसके बारे में आप बताएं जी बिल्कुल यह हम जो काम कर रहे हैं यहां पर कॉंजर्वेशन का यह सारा काम लाइम बेस्ट है चुने को एक तरह से मुख्य माध्य हम बानके उसमें सुर्खी मिलाके उसका मोटार तियार किया जाता है यह एक ऐसी परंपरागत परंपरा है जो पिछले सदियों से चलती जा रही है और इसी मैटेरियल से यह बावडियां भी बनाई गई थी तो से मैटेरियल को यूज करते हुए हम इनको रिपेर भी कर रहे है जिससे कि इनकी जो आयू है वो और पचास सो साल आगे बढ़ जाएगी यह जो पीछे सिस्टम लगा हुआ है यह मैटेरियल तयार क में मिलती है यह एक जिस तरह हम आप देखते हैं जैनरल तरीके में कि हम जब सीमेट कॉंक्रीट मैं इसको मिक्स करते हैं आप उसका एक पैरलल प्रपोजिशन है कि जब लाइम और सूर्खी को और सैन को इकठा किया जाता है तो इस तरह के एक तरह के चक्की में इसको पीसा जाता है तो यह जो पत्थर है, यह heavy weight पत्थर होता है इसमें इसको पीसा जाता है ताकि lime सुर्खी के साथ fuse हो जाए तो उससे उसकी जो strength है वो काफी गुना आगे बढ़ जाती है तो इसमें लाइम सुर्खी मिक्स किया जाता है, उसके बाद इसमें इस तरफ हमारे पास ड्रमस में औरगानिक एड़िटीव्स हैं, बेल, गोर्ड, मेथी, इनको फिर्मेंट करके, हम इनका एक औरगानिक लिक्विड बनाते हैं, जिसको की इस मसाले के साथ मिक्स किया जाता और फिर इसकी application जो है as a motor की जाती है यहां पर इस तरह की जो बावलियां है और structures है पुरा ताथ विक पर्यटन की संभावना आप किस प्रकार देखते हैं चुकि आप डिली से है और बहुत सारे छित्रों में आपने इसमें काम किया है तो कितनी पर काफी प्रयाटन की संभावना है, यह कंसिडर करते हुए कि नागपुर काफी इसके नस्दीक है, या चिंदवाडा जीला, ऐसी साइट्स जो है इतनी कॉंसेंट्रेशन में और इतनी अच्छे नेच्छरल एंवायरमेंट में भारत वर्ष में बहुत ही कम जगाओं पे मिलती जो मेरी अभी तक की जानकारी है, यहां पे भी अगर टूरिस्ट इंफरस्ट्रक्चर को थोड़ा से इंप्रूफ किया जाए और देवगड को आसपास के इलाकों में और मद्यपरदेश टूरिजम के थूरू अगर इसको एड़टाइस किया जाए, तो मैं यह जुरूर सम मजता हूं कि आने वाले समय में यहां पे काफी मात्रा में विजिटर्स जो है वो आएंगे इसके अलावा देवगड का किला भी है, जिसका निर्माण 15 से 16 वी सदी में गौन राजाओं ने किया था हलाकि इस किले के बारे में कोई ज्यादा लिखित प्रमाण नहीं है, लेकिन अव इस इलाके को परेटन के तौर पर भी विक्सित करने की बात हो रही है अभी तक लगबग 50 के आसपास बावलियों का जिर्नोधार किया जा चुका है, वहीं पास में एक पुराना किला भी है, ये दूनों चीज़ें मिला कर और खास करके वहां पे कुछ वन का शेतर भी है, जहां जरी बूटियां और इस तरह की चीज़ें हैं, इन सभी चीज़ द्वारा विचार किया जा रहा है, और आगे जैसे सुधकृतियां प्राप्त होंगी, तो वहां कुछ स्ट्रक्चर के निर्मान की आवशिक्ता होगी, वरतमान में लोकल स्तर पे जो अपलब्द फंड है, उसके आधार पे हम लोग चीज़ों को अलाइन करने की कोशिश कर रहे हैं और वहां परेटन की सुविधाएं बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं, तो सिक्षनादी का कारे अभी चल रहा है। प्रदान कुवर बक्तशाह ने किया, फ्रांसीसी साहेतेकार फरिष्टे ने अपनी केताबों में भी देवगण की गौरोशाली कहानी को बया की है, अकबर नामे में भी देवगण का जिकर मिलता है, अमेद दिवेदी, बंसल न्यूज, देवगण